नमस्कार दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल टेक्निकल नोलेज 100% में दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि अभी न्यू में लोंच हुआ है आईक्यू 7 जिसे हम आईकू 7 कहते हैं तो दोस्तों इसमें एक बड़ी बात यह है कि यहां पे जो सीम लगाने का जो जगा दिया वहां पे लगता है दो सीम ठीक है लेकिन पता नहीं चलता है कि वह एक सीम और लगेगा कहा तो चलिए मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि वह दूसरा सीम आपको कैसे लगाना कैसे यूज करना हाला कि आपको यहां पीछे में दिख जाया कि यहां साफ साफ लिखा हुआ है कि यह एक डंगी है ठीक है तो दोस्तों इसे रिमूब कैसे करना तो चलिए मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूं कि पहला सीम मेरा यहां पर फिक्स हो गया पर यहां पर आप देख सकते हैं कि दीरे से प्रेस करके निकाल देना वह एक डमी था अब उसके जगा में में चलिए सिम उन को लगा कर आपको दिखाता हूं और यह भी दिखाऊंगा कि फोन में उसका नेटवर्क आया कि नहीं आया चलिए दोस्तों मैं यहां पर सीम टूग के लगा दिया हूं और उसके बाद मोबाइल में लगा के देखा जाए कि नेटवर्क मेरा आ रहा है या नहीं आ रहा है देख सकते हैं दोस्तों मैंने यह सिम को इंसर्ट कर दिया हूं हम देख सकते हैं दोस्तों यहां पर मेरा सीम टू सो कर रहा है बट सीम वन सो नहीं कर रहा है चलिए मैं अब पो सेटिंग में दिखाता हुआ जाके दोस्तों यहां देख सकते हैं नेटवर्ग मेरा सो कर रहा है कि मेरा यह सीम सपोर्ट कर गया है सीम टू में देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मेरा SIM card and mobile network में जाने को बाद Airtail सो कर रहा है और यहाँ पे SIM 2 पे paste करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों enable the SIM card, SIM card enable है वहाँ SIM 1 में no SIM card लिख रहा है दोस्तों यदि वीडियो अच्छी लगे पेसे like, comment, share and subscribe चर्म कर देएं